Hello everyone, last videos में हमने chapter number four heat start किया था और इसके अंदर हमने कुछ टॉपिक्स देखे थे जिनमें हमने ये देखा था कि किन्हीं भी ऑब्जेक्ट्स का या फिर ह्यूमन बॉडी का जो टेम्परेचर है वो किस तरीके से मेज़र किया जाता है, क्या इंस्ट्रूमेंट इसके लिए होता है कि हम टेम्परेचर मेज़र कर सकें, कोई भी ऑब्जेक्ट हॉट है या कोल्ड है हम कैसे बता सकते हैं। इसके लिए हमने एक ऑब्जेक्ट, एक इंस्ट्रूमेंट हमने देखा था जो कि है थर्मोमीटर। और थर्मोमीटर के हमने दो टाइप्स पढ़े थे, क्लिनिकल थर्मोमीटर और लेबोरेटरी थर्मोमीटर। क्लिनिकल थर्मोमीटर को यूज़ किया जाता है ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर मेज़र करने के लिए और लेबोरेटरी थर्मोमीटर को यूज़ किया जाता है बाकी ऑब्जेक्ट्स के टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए। इनको यूज़ करते टाइम हमें कुछ प्रिकॉशंस का ध्यान रखना चाहिए, वो भी हमने पढ़ा था। उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है अब हमारा 4.4 transfer of heat. Transfer of heat, जैसे कि हमें नाम से पता चल रहा है, यानी कि जो हीट है वो किस तरीके से ट्रांसफ़र होगी, इसके कुछ मेथड्स हम देखेंगे। आपने कभी ऑब्ज़र्व किया होगा कि जो फ्राइंग पैन होता है, जब आप बर्नर के ऊपर रखते हैं, उसको फ्लेम के ऊपर रखते हैं, तो वो धीरे-धीरे पूरा का पूरा फ्राइंग पैन जो है वो गर्म हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो हीट है वो पास हो रही है कहाँ से? फ्लेम से यूटेंसिल तक, यानी कि हमारे बर्तन तक, उस पैन तक जो हीट है फ्लेम से ट्रांसफ़र हो रही है और धीरे-धीरे वो क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। और जैसे ही हम उसको फायर से हटाकर, यानी कि फ्लेम से हटाकर दूर रखेंगे, वो फिर से ठंडा हो जाता है, धीरे-धीरे ठंडा होना शुरू हो जाएगा। तो वो ठंडा क्यों होता है? एक्चुअली एक प्रोसेस यहाँ पर होता है, the heat is transferred from the pan to the surrounding. जो हीट थी वो पैन से सराउंडिंग में चली गई, यानी कि आसपास के एनवायरनमेंट में चली गई, तो पैन ठंडा हो गया। और जब हमने उसे फ्लेम पे रखा हुआ था तो हीट फ्लेम से उस बर्तन तक आ गई, उस यूटेंसिल तक आ गई। तो यहाँ पर हमने एक चीज़ ऑब्ज़र्व की, दोनों केसेस में हमने ये देखा कि जो हीट है वो ट्रांसफ़र हो रही है, यानी कि वो फ्लो कर रही है, बह रही है, कहाँ से? Hotter object to colder object. सबसे पहले केस में हॉटर ऑब्जेक्ट क्या था? फ्लेम, और कोल्डर क्या था? जो फ्राइंग पैन था वो कोल्डर था। तो हॉटर से यानी कि फ्लेम से पैन तक गई हीट। उसके बाद दूसरे केस में हमने देखा था कि जब हमने उसे सराउंडिंग में रख दिया, उसमें भी हॉटर ऑब्जेक्ट से यानी कि पैन से कहाँ पर चली गई? हमारे एनवायरनमेंट में, जो कि कोल्डर था। तो दोनों केसेस में हमने ये देखा कि जो हीट है वो फ्लो होती है hotter object to colder object. और यहाँ पर हमें ये देखना है एक एक्टिविटी के थ्रू कि ऐसा किस तरीके से होता है, इस चीज़ को हमें इन्वेस्टिगेट करना है। अब यहाँ पर देखेंगे एक एक्टिविटी परफॉर्म की गई है 4.6। इस एक्टिविटी में हमने क्या किया, एक रोड ली या फिर एक फ्लैट स्ट्रिप ले ली, मेटल लेना है हमें, एल्यूमिनियम या फिर आयरन की हमने एक रोड ले ली और उस रोड को हमने एक स्टैंड के साथ फिक्स कर दिया। अगर हमारे पास स्टैंड नहीं है तो हम इस तरीके से जैसे इस फिगर में आपको दिखाया है, दो ब्रिक्स के बीच में उस स्टैंड को, उसको रोड को रख सकते हैं। उस रोड के ऊपर हमने कुछ पीसेस को फिक्स कर दिया। वो पीसेस हमने लिए थे वैक्स के। हमें ये ध्यान रखना है कि उन्हें इक्वल डिस्टेंस पर, आप देख पा रहे हैं यहाँ, यहाँ पर इक्वल डिस्टेंस पर हमने इन वैक्स के पीसेस को क्या कर दिया, फिक्स कर दिया। उसके बाद हम एक एंड पर, यहाँ पर देख रहे हैं आप, इस एंड पर हम कैंडल को रखेंगे और धीरे-धीरे बर्न करना स्टार्ट होगा। ये जो रोड है ये गर्म होना स्टार्ट होगी और हम ये ऑब्ज़र्व करेंगे कि जो वैक्स थी वो मेल्ट होने के बाद धीरे-धीरे फॉल डाउन कर रही है, यानी कि वो मेल्ट होकर पिघल कर नीचे गिर रही है। लेकिन हमने तो हीट सिर्फ एक एंड पर दी थी और वैक्स जो है वो यहाँ तक लगी हुई है, तो यानी कि यहाँ पर ये हॉटर रीजन था और यहाँ पर जो है ये कोल्डर रीजन है। तो हॉटर रीजन से कोल्डर रीजन में हीट क्या हो रही है, ट्रांसफ़र हो रही है। तो ये एक प्रोसेस है और इस प्रोसेस को हम कहते हैं conduction. conduction एक ऐसा मेथड है, एक प्रोसेस है जिसके थ्रू heat transfer होती है हॉटर रीजन से कोल्डर रीजन की तरफ से। यहाँ पर यानी कि हॉटर ऑब्जेक्ट से कोल्डर ऑब्जेक्ट पर heat transfer होगी। heat transfer का ये फर्स्ट मेथड है। इसके बाद है हमने एक और एक्टिविटी की जिसमें हमने क्या किया, अलग-अलग तरीके के सब्सटेंसेस को हमने लिया। 4.7 एक्टिविटी आप देख रहे हैं यहाँ पर। यहाँ पर हमने कुछ सब्सटेंसेस कलेक्ट कर लिए हमारे आसपास से। स्मॉल पैन, पैन या बीकर हम लेंगे, अ, उसके अंदर हम पानी डालेंगे और उन, उस पानी को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। और उसको गर्म करने के बाद हम उसके अंदर एक एक करके कुछ आर्टिकल्स जो हमने कलेक्ट किए थे, जैसे कि हमने स्टील स्पून लिया था, प्लास्टिक स्केल लिया था हमने, पेंसिल डिवाइडर, इस तरीके से कुछ ऑब्जेक्ट्स को हमने कलेक्ट कर लिया और वन बाय वन उनको हमने डिप किया और कुछ सेकंड्स, कुछ मिनट के लिए हमने उसको उस पानी के अंदर डिप्ड रखा।
हमने इस एक्टिविटी में क्या ऑब्जर्व किया? हमने इस एक्टिविटी में ऑब्जर्व किया कि कुछ ऑब्जेक्ट तो गर्म हो गए, यानी कि जो हमने कुछ आर्टिकल्स जो कलेक्ट किए थे कुछ गर्म हो गए और कुछ गर्म नहीं हुए। तो कौन से आर्टिकल्स यानी कि कौन सा मटेरियल गर्म होगा और कौन सा नहीं होगा, हम उन्हें क्या कहेंगे, आइए देखते हैं। जो मटेरियल्स अलाउ करते हैं, the materials which allow heat to pass through, यानी कि जो अपने अंदर से हीट को पास होने देंगे वो गर्म हो जाएँगे और उन्हें हम कहेंगे कंडक्टर्स, यानी कि कंडक्टर्स ऑफ हीट, यानी कि वो हीट को अपने अंदर से पास होने दे रहे हैं। एग्जाम्पल क्या क्या होंगे इसके? एल्यूमिनियम, आयरन, कॉपर, यानी कि ऑलमोस्ट ऑल मेटल्स। और जो मटेरियल अपने थ्रू हीट को पास नहीं होने दे रहे थे इजीली, उन्हें हम कहते हैं poor conductors of heat. For example plastic, wood, इन्हें हम पुअर कंडक्टर्स कहते हैं और पुअर कंडक्टर्स को इंसुलेटर्स भी कहा जाता है। इसके बाद है एक और एक्टिविटी। इससे पहले था, अब वाटर और एयर जो हैं ये भी पुअर कंडक्टर होते हैं, तो फिर ये गर्म कैसे हो जाते हैं? जब हम पानी को गर्म करते हैं तो किस तरीके से गर्म हो जाता है? जब वो कंडक्टर ही नहीं है, अपने अंदर से heat transfer ही नहीं दे, होने देगा, तो फिर वो गर्म कैसे होगा? ये हम जानेंगे एक एक्टिविटी के थ्रू। इस एक्टिविटी में हमें बताया गया है, इस एक्टिविटी में हमें करना क्या है। सबसे पहले हमें एक बीकर लेना है। अगर राउंड बॉटम फ्लास्क है तो वो हम ले सकते हैं, वरना एक बीकर ले सकते हैं। उस बीकर के अंदर हम टू थर्ड क्वांटिटी में पानी को डाल लेंगे और उसको हम एक स्टैंड के ऊपर रख देंगे, ट्राइपॉड स्टैंड पे रखेंगे। नीचे से हम उसको बर्नर के थ्रू या फिर कैंडल के थ्रू हीट प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद क्या होगा, हम स्ट्रॉ की हेल्प से जब वो पानी बिल्कुल स्टिल हो जाएगा, उसके अंदर पानी हिलना बंद हो जाएगा, स्ट्रॉ की हेल्प से पोटेशियम परमैंगनेट के, पोटेशियम परमैंगनेट ये एक सब्सटेंस है, बिल्कुल फ्लास्क के बॉटम पर हम वन बाय वन कुछ क्रिस्टल्स को वहाँ पर बॉटम में रखेंगे। फिर हम ऑब्ज़र्व करेंगे उस एक्टिविटी में कि हो क्या रहा है। जब हमने उसमें ऑब्ज़र्व किया तो क्या हुआ कि जो वाटर था जब उसको गर्म किया जा रहा है तो हम देखेंगे कि जो फ्लेम के आसपास का पानी है वो धीरे-धीरे गर्म हो रहा है और गर्म होने के बाद वहाँ पर जो आप बबल्स देखेंगे वो बबल्स ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट होंगे, मूव करना स्टार्ट होंगे और जो आसपास का जो कोल्डर वाटर था वो बॉटम की तरफ आना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से सारा पानी क्या हो जाएगा, धीरे-धीरे गर्म हो जाएगा इस एक्टिविटी के थ्रू। आप एक इस फिगर में देख पा रहे हैं, कन, इस फिगर में हमने देखा कि जो यहाँ का जो पानी होगा जो फ्लेम के आसपास का जो पानी है पहले ये गर्म होगा, ये ऊपर की तरफ जाएगा, फिर साइड में से जो ठंडा पानी है वो फ्लेम के पास आएगा, फिर ये भी गर्म हो जाएगा, फिर से ठंडा पानी फ्लेम के पास आएगा। इस तरीके से सारा पानी जो था इस बीकर में, इस कंटेनर में, वो धीरे धीरे करके गर्म हो जाएगा और इस प्रोसेस को हम कहते हैं कन्वेक्शन। कन्वेक्शन एक ऐसा प्रोसेस जिसमें पानी इस तरीके से गर्म होगा जो हमने इस एक्टिविटी में देखा। अब हीट कैसे जो एयर है वो कैसे हीट वो कैसे गर्म हो जाएगी, उसमें किस तरीके से हीट ट्रेवल करती है। आपने कई बार देखा होगा जो धुआँ है, स्मोक है, उसकी वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही जाता है। जैसे पानी के, पानी गर्म हो रहा था ठीक उसी तरीके से कन्वेक्शन के माध्यम से जो एयर है वो भी गर्म होगी। एक्चुअली क्या होगा, जहाँ भी हम एयर को, जहाँ भी एयर को गर्मी मिल रही है, यानी कि उसको हीट प्रोवाइड की जा रही है, वहाँ के आसपास की जो एयर होगी वो गर्म होगी और जब वो गर्म होगी, वो एयर गर्म होने के बाद राइज अप करना स्टार्ट होगी, ऊपर की तरफ जाएगी, क्योंकि जो गर्म हवा होती है वो लाइटर होती है, हल्की होती है as compare to colder air. और जैसे ही गर्म हवा ऊपर की तरफ जाएगी, ठंडी हवा जो होगी आसपास से वो उस गर्म हवा की जगह ले लेगी। इस तरीके से सारी हवा जो है आसपास वो गर्म हो जाएगी इस तरीके से कन्वेक्शन के थ्रू। अब एक, एक और एक्टिविटी है 4.9। इस एक्टिविटी में हमें आ, क्या करना है कि एक कैंडल लेनी है हमें और उस कैंडल के ऊपर हमें अपना हाथ रखना है। ये एक ये देखिए आप फिगर में इस तरीके से एक हैंड को हमें फ्लेम के थोड़ा ऊपर रखना है और एक हैंड को हमें फ्लेम के साइड में रखना है और हमें ये ऑब्ज़र्व करना है कि हमारा कौन सा हाथ जो है गर्मी फील करेगा, यानी कि कौन सा हाथ हॉटनेस को फील करेगा। इस एक्टिविटी को करते वक्त आपको थोड़ा ध्यान रखना है क्योंकि आपका हाथ जो है इससे बर्न भी हो सकता है। तो इसमें जो रिज़ल्ट आएगा वो क्या आएगा कि जो फ्लेम के ऊपर वाला जो हाथ था वो पहले गर्म होगा, वो गर्म ज़्यादा होगा, क्योंकि कन्वेक्शन के थ्रू जो हीट है वो ऊपर की तरफ जाएगी और इस तरीके से जो आपके फ्लेम के ऊपर जो हाथ था वो गर्म हो जाएगा, ना कि जो फ्लेम के साइड में आपने रखा है।